फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको इंची टेप से कपड़े को नापना बताऊंगी। जैसे आपको एक मीटर कपड़ा चाहिए तो आपको क्या करना है, जैसे इंची टेप को आपको कपड़े के ऊपर रखना है और 40 इंच का जो कपड़ा निकलता है, 40 इंच कपड़ा लेना है, ये हमारा एक मीटर कपड़ा बन जाता है। जिधर आपका 40 इंच का मार्किंग आ जाता है तो आपको समझ जाना चाहिए कि यहाँ पे आपका एक मीटर कपड़ा हमारा निकल गया है। जैसे आपको डेढ़ मीटर कपड़ा चाहिए तो उसके आगे आपको 20 इंच और एक्स्ट्रा लेना है, जिससे आपका कपड़ा जो है वो डेढ़ मीटर हो जाएगा। जैसे आपको इंच को बढ़ाते जाएंगे वैसे आपका कपड़ा जो है वो बढ़ता जाएगा। अब देखिए, जैसे आपको एक मीटर चाहिए तो यहाँ पे आपको इंची टेप को रखना है और जहां तक हमारा ये 40 इंच का आता है वहां तक आपको ये लेना है। ये देखिए, यहाँ पे हमारा ये 40 इंच आता है, यानी कि एक मीटर कपड़ा हमारा निकल गया है। अब देखिए, यहाँ पे आपको दो मीटर कपड़ा चाहिए तो कपड़े को आपको डबल करना है। ये देखिए, इसके बराबर इसके साइज का हमें जैसे ये 40 इंच का हमने ले लिया है, कपड़े को डबल करना है, यानी कि 80 इंच हमारा आ जाएगा। एक बार हमने इसे 40 इंच का लिया है और कपड़े को डबल करने के बाद हमारा दो मीटर कपड़ा जो है वो निकल जाता है। अब देखिए, यहाँ पे मैंने आपको इंच में बताया है, जैसे 40 इंच का आपका बन जाता है, एक मीटर जो कपड़ा होता है वो 40 इंच तक होता है। और आपको दो मीटर कपड़ा चाहिए तो इसका डबल आपको करना है, और आपको डेढ़ मीटर चाहिए तो इसके 40 इंच में आपको 20 इंच जो है वो एक्स्ट्रा रखना है। अब आप सेंटीमीटर में नापना चाहते हो तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ। सेंटीमीटर में नापोगे तो आपका 100 सेंटीमीटर जो कपड़ा निकलता है तो आपका एक मीटर कपड़ा जो है वो निकल जाएगा। इसी तरह से आपको बढ़ाते जाना है। जैसे 100 सेंटीमीटर का हमारा एक मीटर कपड़ा निकल जा, निकलता है, उसके आगे आपको कपड़ा चाहिए तो सेंटीमीटर को आपको बढ़ाते जाना है। आपको और आधा मीटर चाहिए तो आप 50 सेंटीमीटर ले सकते हो, इसमें आपको 50 सेंटीमीटर और ऐड करना है। पहले 100 सेंटीमीटर निकाला हमने तो ये एक मीटर हो गया, उसमें हमने और 50 सेंटीमीटर हो गया तो हमारा डेढ़ मीटर कपड़ा निकल जाता है। इसी तरह से आपको कपड़े को इंच और सेंटीमीटर में नापा जाता है। सिर्फ आपको ध्यान रखना है, इंची टेप को आप इंच में नापना है तो 40 इंच का आपका एक मीटर निकल जाता है, और आप सेंटीमीटर की साइड से नाप रहे हो तो 100 सेंटीमीटर का हमारा एक मीटर कपड़ा जो है वो निकल जाता है। तो इसी तरह से कपड़े को नापा जाता है। ये देखिए, यहाँ पे इस तरह से आपको ये रखना है, इस तरह से आपको कपड़े को नापा जाता है। जैसे एक मीटर कपड़ा चाहिए तो आपको 40 इंच पर मार्किंग करनी है और ये एक मीटर कपड़ा आपको निकालना है। दो मीटर कपड़ा निकालना है तो आपको इसको डबल करना है, यानी कि 80 इंच आपको लेना है और दो मीटर कपड़ा आपका निकल जाता है।
इसी तरह से मैंने आपको सेंटीमीटर में और इंच में बताया है कि कैसे कपड़े को नापते हैं। किसी किसी को इंच में समझ में आता है, किसी किसी को सेंटीमीटर में सेंटीमीटर में समझ में आता है। तो अब इस तरीके से एक मीटर कपड़ा चाहिए, आधा मीटर कपड़ा चाहिए, दो मीटर कपड़ा चाहिए, तो इसी तरीके से आप निकाल सकते हो। इंच में क्या हो जाता है, जल्दी पता चल जाता है और समझ में भी जल्दी आ जाता है। तो इसे हमें एक मीटर जो होता है तो हमें चालीस इंच का निकालना है, डेढ़ मीटर चाहिए तो उसमें आपको बीस इंच और ऐड करना है। और चालीस इंच का एक मीटर होता है तो दो मीटर चाहिए तो आपको अस्सी इंच लेना है। इस तरीके से आप दो मीटर, तीन मीटर, चार मीटर जो भी कपड़ा आपको चाहिए कि या कुर्ती के लिए कितना चाहिए तो आप अपने हिसाब से घर पे ये अच्छे से कपड़ा जो होता है घर पे पड़ा होता है वो कभी-कभी तो हमें पता नहीं चलता कितना कपड़ा चाहिए, ये कितना कपड़ा है, इसमें बैठेगा कि नहीं बैठेगा, तो आप घर पे ही ये इस तरीके से कपड़ा जो है आपका नाप सकते हो। तो मैंने बहुत सिंपल तरीके से आपको समझाया है कि कपड़े को कैसे नापा जाता है, सेंटीमीटर में भी और इंच में भी। मुझे आशा है कि आपको समझ में आ गया होगा। तो आप इसी तरह से आपको कपड़े को नाप के आपको प्रैक्टिस करनी है या आपको देखना है कि आपका कपड़ा जो है आपको नापना आता है या नहीं। इस तरीके से आप कपड़े को नाप सकते हो। Thank you.